नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि Create ऑपरेशन। तो प्रीवियसली हमने क्या देखा था कि लिस्ट ऑफ users हमने प्रिंट कराए थे HTML में, ठीक है ना। तो इस टाइम index.php में कर रहे थे। इस टाइम हमें क्या करना है कि CRUD Create करना है, ठीक है। तो Create करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए, लेता हूं मैं r dot get, sorry get, ठीक है, गेट फंक्शन को लिया। यहाँ पे हम सिंपली लिखते हैं Create, that's all. Create लिखने के बाद यहाँ पे एक एनोनिमस फंक्शन Create करेंगे हम, फंक, एंड इस फंक्शन के अंदर c pointer gin dot context, simple, बस इतना करके हमें आगे बढ़ना है। अब यहाँ पे हम इंटर करते हैं और यहाँ पे create dot H T M L page को हम असाइन करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सिंपली जैसे कि आप ऊपर देख रहे हो, यहाँ पे देखिए सी एच टी एम एल ऐसे लिखा है, तो यहाँ पर भी हम वैसे लिखेंगे C dot H T M L और इसके अंदर हमें भेजना है H T T P dot status code okay, simple. अब लिखते हैं यहाँ पे create dot H T M L इसको और कॉमा देके यहाँ पे लिखेंगे हम गिन डॉट एच को, सिंपल। और इसके अंदर हम पैरामीटर पास करते हैं नील, दैट्स ऑल, बस इतना ही। इतना करने से हमारा काम हो गया। अ, अब आते हैं यहाँ पे, सबसे पहले तो इसे रन करके देखते हैं क्या हम। यहाँ पे आता हूँ मैं, इसको रन करता हूँ, go run main dot go और enter, line number 38, okay, comma दिया। अब देखते हैं, ओ मिसिंग की, तो यहाँ पे हम देते हैं इसको निल एंड सिंपल। अब ये काम करेगा, देखिए इसने काम कर दिया। तो आते हैं ब्राउज़र पे, सबसे पहले तो ब्राउज़र पे आता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ लोकल होस्ट पोर्ट 8080 एंड इंटर। देखिए यहाँ पे ये दिखना चालू हो गया। तो मैंने आपको जैसे बोला था कि इसको बूटस्ट्रैप में लेते हैं, तो इसको मैं लेता हूँ बूटस्ट्रैप में। यहाँ पे लेते हैं बूटस्ट्रैप, ठीक है ना, बूटस्ट्रैप। तो इसका बूटस्ट्रैप का हमें क्या-क्या चाहिए है, एक दो चीज़ें मैंने ओपन कर ली। यहाँ पे सबसे पहले तो इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी किया कोड में, इंडेक्स HTML में, हेड के नीचे इसमें डाल दिया, ठीक है। एक चीज़ हो गई ये। दूसरा हमें क्या चाहिए रहेगा, एक टेबल फॉर्मेट चाहिए। चलो सबसे पहले तो इसे चेक करते हैं कि कैसे दिखता है। ये ऐसे आए यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे, देखिए ये अच्छी दिखना चालू हो गया। तो अगर इसे हमें टेबल फॉर्मेट में भी लाना है तो इसे ला सकते हैं। तो बूटस्ट्रैप का टेबल फॉर्मेट कहाँ पे होगा, ढूंढना होगा हमें। Content table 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 table, हाँ ये देखिए मिल गया टेबल का कोड। तो इसे मैं सिंपली कॉपी करता हूँ, बस वही फर्स्ट वाला ही लेते हैं। यहाँ पे आते हैं यूएल के बदले एच वन के बदले यहाँ पे मैं इंटर कर रहा हूँ फिलहाल। इंटर करने के बाद पेस्ट, जो नहीं चाहिए उसे मैं रिमूव कर रहा हूँ और जो चाहिए उसे हम रख रहे हैं। ठीक है, मैं यहाँ से हटा दिया। यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले तो क्या आता है हमारा नेम, तो यहाँ पे लेता हूँ नेम, ईमेल एंड आता है एज, और एक चीज़ है हमारे पास एक्शन, तो एक्शन देते हैं यहाँ पे एक्शन, सिंपल। सिमिलर वे मैं इसे कॉपी करता हूँ, कट किया इसे, यहाँ पे पेस्ट, अगेन यहाँ पे इंटर करके इसे मैंने कट किया यहाँ से और यहाँ पे पेस्ट। देखिए ये तो हो गया फॉर लूप का हमारा काम। ठीक है, उसके बाद नेम ले लेते हैं, जैसे कि हमें नेम चाहिए, नेम मैंने लिया, यहाँ पे डाला नेम, ओके। लेता हूँ ईमेल, तो इसे मैंने यहाँ से उठाया, कट किया, ईमेल। अब लेते हैं एज, कट किया, पेस्ट, एज हो गया। अब क्या चाहिए, ये एक्शन चाहिए, तो इसके लिए मैंने कट किया, यहाँ पे simply T D open enter and ये पेस्ट, सिंपल। अब इसे थोड़ा सा अच्छा दिखेगा और इसे हम रिमूव कर देते हैं अभी, ये इसकी ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है। देखते हैं कोड रन करके ये कैसे दिखता है। यहाँ पे आया कट और go रन और रिफ्रेश करते हैं यहाँ पे, देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है, अभी अच्छा लग रहा है, है ना। तो ठीक है, इस बटन को हम ऊपर दे देते हैं, मतलब ये और सुंदर दिखेगा। ये यहाँ से हटा के यहाँ पर ही दे देते हैं टेबल के पहले। इसे कट किया, इंटर go एंड रिफ्रेश, देखिए ये मस्त लग रहा है अभी, ठीक है ना। तो ये हो गया इसका। अब कंटेनर में भी डाल देते हैं क्या, तो फिर क्लास कंटेनर सिंपल, में भी थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो सकता है, तो यहाँ पे आते हैं और दिखते हैं कि कंटेनर कैसे लिखते हैं। फॉर्म फॉर फॉर्म में हो सकता है कंटेनर नहीं है तो यहाँ पे लिखते हैं कंटेनर चलो ठीक है, यहाँ पे लिखता हूँ बूस्टर कंटेनर सिंपल, और यह है कंटेनर, ये क्लास मैंने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया, सिंपल। तो अब देखते हैं कैसे दिखता ही है। देखिए ये बहुत बढ़िया दिखना चालू हो गया, ये देखिए मस्त एकदम, ठीक है। इसी तरीके से अब हमें क्या करना है, यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो हमारा पेज ओपन होना चाहिए। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक HTML form बना लेता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए लिखा है create HTML page पे हिट हो, तो ये templates में जाएगा, H T M L dot H T M L create dot H T M L, sorry ये बाहर आ गया, इसे अंदर डालते हैं टेम्पलेट के, ठीक है, यहाँ पे आ गया। अभी सिमिलर जितना जो जो चाहिए वो यहाँ से ही मैं कॉपी कर रहा हूँ। यहाँ से मैंने कॉपी किया, ये भी कॉपी कर लेते हैं हम, कॉपी किया, पेस्ट, ठीक है। दूसरे चीज़ हमें क्या चाहिए, बॉडी नीचे से ये दो चीज़ें कॉपी की एंड इंटर, दैट्स ऑल, बस इतना ही चाहिए था मुझे फ़िलहाल के लिए। तो ये मैंने ले लिया है। अब बॉडी के अंदर हमें फॉर्म बनाना है एक सिंपल। तो आते हैं यहाँ पे कट करते हैं, ये दिखता कैसे वो देखते हैं सबसे पहले। तो ये यहाँ पे आया और मैं आता हूँ यहाँ पर रिफ्रेश, देखिए ये बढ़िया दिख रहा है। अब यहाँ पे चेंजेस करते हैं कुछ, यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले Create user सिंपल, और ये यहाँ पे हम जाएंगे click for back to home, click for back to home, simple, बस इतना लिखने से ये बैक होम पे चला जाएगा, सिंपल, दैट्स ऑल। चेक करना है तो कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आया और सिंपली चेक किया हमने, ये ऐसे दिख रहा है, back to home create new user, back to home create new user, simple. अब आता है फॉर्म लेता है, फॉर्म चाहिए हमें, फॉर्म, फॉर्म, ये है फॉर्म। तो ये फॉर्म का कोड हम ले लेते हैं, बेसिक फॉर्म चाहिए एग्जांपल के लिए, तो क्या क्या लगेगा, नेम और ईमेल आईडी, बस इतना ही चाहिए, तो ऊपर वाला ही ले लेते हैं, सही अच्छा है ये, ठीक है। इसको कॉपी किया, यहाँ पे आके हमने पेस्ट कर दिया सिंपली। तो टेक्स्ट एरिया तो नहीं चाहिए हमें क्योंकि एज लिखा है हमने ऑलरेडी। तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहले इसे रीअरेंज करते हैं अच्छे से, और, और ये चीज़ नहीं चाहिए हम ना, ये टेक्स्ट एरिया की, तो इसे डिलीट कर देता है, ठीक है। अब ईमेल आईडी के पहले हमें क्या चाहिए था, नाम, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ दो बार, एक दो, ये हो, ये यहाँ पे हम देते हैं name text, type is text. ये था एग्जांपल फॉर ईमेल एड्रेस नहीं, यहाँ पे देते हैं नेम, लेबल है नेम इसका, ये नेम हो गया, आईडी नेम, एक्चुअली आईडी नहीं चाहिए फिलहाल, यहाँ पे नेम लिख देते हैं, नेम हो गया। एंड यहाँ पे हम लिख देते हैं राम, ठीक है। ये हो गया नेम का, ये ईमेल आईडी का एज इट इज वैसे ही रखते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। और आईडी के बदले देते हैं यहाँ पे नेम, और सिंपली यहाँ पे अगेन नेम, और सॉरी ईमेल आईडी, ईमेल सिंपल, ये हो गया ईमेल का। अब आते हैं नंबर के लिए, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं टेक्स्ट, नंबर नहीं लिख रहा हूँ फिलहाल, नेम, और यहाँ पे देते हैं एज सिंपल, यहाँ पे ट्वेंटी, बस इतना ही। और यहाँ पे लिखते हैं एज, देखिए बहुत सुंदर हो गया अभी ये। अब देखते हैं ये कैसे दिखता है, लेकिन उससे पहले एक बटन भी चाहिए होगा हमें यहाँ पे, तो इसी के अंदर ही पेस्ट करता हूँ मैं और इसे रिमूव कर देते हैं। हालांकि यहाँ से रिमूव होने के बाद यहाँ पे देते हैं input type submit class form B T N B T N B T N dash success, simple. और आईडी नहीं चाहिए हमें, वैल्यू चाहिए, तो वैल्यू देते हैं इसको submit, submit simple. Place holder भी नहीं चाहिए हमें, सिंपल हो गया ये काम। और एक चीज चाहिए ना, फॉर फॉर्म, ठीक है, ये हो गया हमारा फॉर्म। और इसे कट करता हूँ मैं यहाँ से सिंपली, और इंटर मारते हैं और नीचे आ गया। देखिए अभी ये बढ़िया दिख रहा है। और इसे हम यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर देते हैं ताकि ये पहचानने के लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया इसका फॉर्म का। अब क्या करते हैं आगे आके, अरे अच्छा हाँ, मेथड भी दे देते हैं ना हाथों हाथ। तो इसको यहाँ से मैंने Create पे भेजना है, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं सिंपल Create मेथड और पोस्ट, पोस्ट मेथड। अच्छा अभी एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, देखिए कि हमने इसको क्या करा है, Create पे भेजा है, लेकिन ऑलरेडी हमारा Create क्या है, गेट है, तो हमें, हमें पोस्ट भी बनाना होगा। तो हम पोस्ट बनाना चालू करते हैं। तो उससे पहले एक बार चेक कर लेते हैं कि ये कैसे दिखता है, तो उसके बाद हम पोस्ट भी बना लेंगे। तो यहाँ पे आता हूँ मैं, रिफ्रेश, Create यूज़र, देखिए ये कितना सुंदर दिख रहा है अभी। नेम टाइप कर सकते हैं, ईमेल आईडी टाइप कर सकते हैं, एज टाइप कर सकते हैं और सबमिट, सिंपल। तो ये वहाँ पे चला जाएगा पोस्ट पे। तो पोस्ट के लिए हमें कोड लिखना होगा यहाँ पे, सिंपली आता हूँ मैं यहाँ पे इंटर आर डॉट पोस्ट एंड यहाँ पे लिखते हैं Create कॉमा फंक, ठीक है, सी पॉइंटर गिन डॉट कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, एंड इंटर। बस इतना ही। इतना लिखने से हमारा काम होता है क्या? नहीं। तो यहाँ पे हमें क्या क्या चाहिए, देखिए नेम चाहिए, ईमेल चाहिए, एज चाहिए एंड एरर चाहिए। अगर कुछ होगा प्रॉब्लम तो एरर चाहिए उसके लिए। तो इसके लिए एक काम कर सकते हैं हम सिंपली, आ, ये सारा हमें कहाँ से मिलेगा, वहाँ से। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ extract from, extract form data, ठीक है, extract for data, simple extract from data, ये कैपिटल हो सकता है एंड, uh, यहाँ पे फंक्शन में सी आएगा, सिंपल कि यहाँ से हम रिट्रीव कर रहे हैं और यहाँ पे छोड़ रहे हैं। ओके, अब आते हैं यहाँ पे इफ, यहाँ पे लेते हैं इफ और इसके अंदर हम भेजेंगे एरर, हैंडल कर रहे हैं हम, error not equal to nil है तो प्रिंट करें F M T dot print L N को, और सिंपली यहाँ पे हम एरर को प्रिंट कर दें। ठीक है, ये हो गया हमारा काम, एरर को हमने प्रिंट कर दिया। लेकिन हालांकि ये थोड़ा सा तरीका गलत है, तो मैं क्या करता हूँ जेसन फॉर्मेट में इसको प्रिंट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं कट कर रहा हूँ और यहाँ पे लिखते हैं C dot JSON and H T T P dot status bad request, simple. तो ये 500 का एरर हमें दे देगा, जैसे लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था। और यहाँ पे लिखते हैं गिन डॉट एच और इसके अंदर कुछ की एंड वैल्यूज पास करेंगे हम, जैसे कि एरर, ठीक है ना, सॉरी ये ऐसा नहीं चाहिए, हाँ नहीं तो काम नहीं करता वो एरर, ठीक है। और क्या लिखेंगे, इनवैलिड फील्ड, सिंपल इनवैलिड फील्ड, इतना ही लिखने से अपना काम हो गया। अब आते हैं नीचे, अगर इफ कंडीशन सक्सेसफुल नहीं हुई तो क्या करना है, तो Create यूजर पे जाना है। यह हमारा एक फंक्शन है जो हम Create करेंगे। यहाँ पे हम क्या क्या भेज रहे हैं, DB comma name comma email comma age, ये सारी चीज़ें हम भेज रहे हैं। ये भेजने के बाद हम क्या करते हैं, सिंपल ये कंप्लीट होने के बाद ये रिटर्न आएगा, आएगा तो सी डॉट रिडायरेक्ट कर देंगे। रीडायरेक्ट कहाँ पे करना है इसको रिडायरेक्ट, होम पेज पे। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, सिंपल सा HTTP status okay, ठीक है, कॉमा देके यहाँ पे हम लिखेंगे डैश, बस सिंपल इतना ही। यहाँ से हमारा काम हो गया। तो आते हैं नीचे और सिंपली हमें क्या करना है, Create यूजर फंक्शन Create करना है, जैसे ये फंक किया हुआ है। तो यहाँ पे आता हूँ मैं, लिखता हूँ फंक Create और सिंपली यहाँ पे हमें क्या क्या चाहिए, देखिए डीबी, डीबी के लिए पॉइंटर डीबी डॉट लेते हैं, सॉरी एसक्यूएल, एसक्यूएल डॉट डीबी को, और वही है क्या स्मॉल में SQL dot DB, okay, comma name as a string, comma email as a string, comma age as a string. Simple, बस इतने ही पैरामीटर्स चाहिए थे हमें। सॉरी ये हिंट है, इतने ही पैरामीटर्स हमें चाहिए थे। अब इसके अंदर हमें क्या क्या लगेगा, देखिए ये एज इट इज रखता हूँ मैं, और एरर क्योंकि मुझे किसी को रिजल्ट दिखाना नहीं है इसके लिए, और एरर तो चाहिए मुझे इसके लिए। और यहाँ पे लिखते हैं हम डीबी डॉट एग्जीक्यूट, क्योंकि, क्योंकि हमें क्वेरी रन करनी है इसके लिए एग्जीक्यूट, तो सिंपल। और यहाँ पे लिखते हैं इंसर्ट इनटू users, जो आपका टेबल का नाम है वही लिखना है यहाँ पे, इंसर्ट इनटू users, और यहाँ पे simple name, email and age, ये तीन चीजें हमें इंसर्ट करनी है। तो यहाँ पे इंसर्ट ले लिया, यहाँ पे लेता हूँ वैल्यूज, और इस वैल्यूज के अंदर one comma two comma three, three बार मैंने क्वेश्चन मार्क डाल दिया। अब क्या करना है, और एक आर्गुमेंट हम पास करते हैं यहाँ पे जिसमें एक्चुअल वैल्यूज चली जाएगी, जैसे कि नेम हो गया, ईमेल हो गया, एज हो गया, बस सिंपल इतना ही, ये चला जाएगा। अगर मान लो अगर यहाँ पे कुछ एरर आती है तो उसे कैसे हैंडल करें, सॉरी ये कॉमा ये मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अगर एरर आती है तो उसे कैसे हैंडल करते हैं, तो उसे हैंडल करने के लिए इंटर मार के यहाँ पर मैं लेता हूँ if error is not equal to nil होगी तो सिंपली प्रिंट करवा दे, F M T dot print L N, और यहाँ पे लिखते हैं एरर, जो भी एरर आएगी प्रिंट करवा दे। तो अभी देखते हैं ये कोड रन हो रहा है या नहीं। आता हूँ यहाँ पे गो रन, ओ एरर तो है यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक का प्रॉब्लम हो चुका है यहाँ पे, ई लेता हूँ मैं, ठीक है। एक चीज़ मिस हो गई, जैसे कि एक्सट्रैक्ट फॉर्म चाहिए था, फॉर्म डेटा का फंक्शन चाहिए, तो यहाँ पे आके हमें फॉर्म का फंक्शन भी Create करना है, फंक फॉर्म एक्सट्रैक्ट, और यहाँ पे सिंपली हम पास करते हैं C hash pointer gin dot context comma, और इसी के अंदर हम लेते हैं कि जैसे कि नहीं कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ से हमने क्या करा है सिर्फ सी ही पास करा है इसके लिए, तो यहाँ पे कुछ नहीं लेते हैं। यहाँ पे हमें वापस रिटर्न भेजना है, तो रिटर्न हमें क्या-क्या भेजना है, देखिए सिंपली रिटर्न हमें स्ट्रिंग भेजना है, स्ट्रिंग, ठीक है, कॉमा अगेन एक स्ट्रिंग भेजना है, वो क्या करेगा, पहले नेम है, दूसरा ईमेल आईडी है इसके लिए, और थर्ड अगेन इंट भेजेंगे क्योंकि वो इंटीजर है, और एरर, सिंपल ये चार चीज़ें हमने भेज दी। क्यों? क्योंकि हमने चार चीज़ें यहाँ पे ले रहे हैं इसके लिए, नेम, ईमेल आईडी, एज और एरर, ये ले रहे हैं, इसके लिए हमने वापस उसे भेज दी। अब इसके अंदर हमें लिखना है कि तीन वेरिएबल्स हम Create करते हैं नेम के लिए, और फॉर्म से जितना भी पोस्ट होके डेटा आएगा वो यहाँ पे हम ले लेंगे। तो यहाँ पे लेते हैं नेम कॉमा, सॉरी असाइन करते हैं, और यहाँ पे लेते हैं C dot post form, simple. अब यहाँ पे हम नेम लिखते हैं, सिमिलर वे में इसे मैं कॉपी करता हूँ और दो बार और पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे लेते हैं ईमेल सिंपल वे में ईमेल, ठीक है। अब यहाँ पे लेते हैं age S T R, S T R, अगर ये स्ट्रिंग में आ रहा है तो इसके लिए यहाँ पे लेता हूँ एज, और सिंपली अगर ये स्ट्रिंग में आ रहा है तो इसको इंटीजर में हम कन्वर्ट करते हैं यहाँ पे, जैसे कि एज एरर, और इसके अंदर हम करेंगे S T R con V dot A T O I, ठीक है। ये हमने यूज करा क्योंकि ये क्या करता है, देखिए ये स्ट्रिंग से इंटीजर में कन्वर्ट करता है, इसके लिए A to A, A to I लिखा। अगर हमें इंटीजर से स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो हम लिखते हैं आई टू ए, ठीक है ना। तो यह हमने लिख दिया है यहाँ पे। अब क्या करना था, एज एस टी आर को कन्वर्ट करना था। अभी ये हमने लिखा है तो इसको हमें इंप्लीमेंट करना होगा यहाँ पे पैकेज को। तो इस पैकेज में हम इंपोर्ट करते हैं, इसको इंपोर्ट कर दिया सिंपली, तो ये काम करना चालू कर देगा। अब आते हैं यहाँ पे इफ को, एरर को हैंडल करते हैं। यहाँ पे लिखते हैं if error is not equal to nil है तो रिटर्न कर दे, रिटर्न सिंपल, क्या रिटर्न करना है हमें, एरर को। तो एरर को रिटर्न करने के लिए सबसे पहले हमने क्या भेजा, string comma string comma zero Q integer था इसके लिए कॉमा, और यहाँ पे लिखते हैं एरर, बस सिंपल। तो इस काम इससे है एरर चली जाएगी। अगर नहीं है तो क्या होगा, नहीं है तो return name email age and nil, simple, बस इतना ही। इतना करने से काम हमारा हो गया। तो आते हैं यहाँ पे और रन करते हैं। देखिए रन करने से हमारा प्रोग्राम रन हो गया, सिंपल। अब आता हूँ मैं यहाँ पर और चेक करता है, जैसे मैंने ये किया, यहाँ पे लिखता हूँ ओम, यहाँ पे लेते हैं Om at Gmail dot com और 21 एंड सबमिट। ये सबमिट हो गया। शायद कुछ एरर आई होगी यहाँ पे, देखते क्या एरर है। एक एरर आई है हमें, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि redirect with the status code, okay, तो ये इसके साथ नहीं जाता। तो यहाँ पे मैं आता हूँ सिंपली और चेंज करता हूँ, सी लिखता हूँ यहाँ पे एंड अदर लिखता हूँ, अदर जो भी होगा वो अदर में चला जाएगा, ठीक है। और वापस आते हैं यहाँ पे एंड अगेन रन करते हैं। सबसे पहले तो हम चेक करते हैं कि ये रन होके डेटा इंसर्ट हुआ था या नहीं। तो यहाँ पे आता हूँ और डेटा इंसर्ट हो चुका था सक्सेसफुली, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम थी, इसके लिए ये वर्क नहीं करा। अब आते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखते हैं अमन Aman at Gmail dot com twenty five and submit. देखिए ये सक्सेसफुली हो चुका है। अब Create एंड लिस्ट ये दोनों चीजें हो चुकी हैं। अब हमें क्या चाहिए, एडिट एंड Delete. तो आने वाले वीडियोस में हम एडिट एंड Delete दोनों भी देखेंगे। अगर आपको कुछ डाउट है या कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट में लिख सकते हो। और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.